हेलो दोस्तों, welcome to Sleepy Classes. तो आज का जो हमारा प्रीमिक्स है ज्योग्राफी से रिलेटेड रहेगा। पांच क्वेश्चन डिस्कस करेंगे इंडियन क्लाइमेट से रिलेटेड। तो शुरुआत करते हैं आज के प्रीमिक्स की पहले क्वेश्चन के साथ, जहां पर बात की जा रही है आपके इंडियन ओशन डाइपोल के बारे में कि आपका काफी हद तक न्यूज में रहता है। इंडियन मानसून के दौरान जब भी न्यूज़ आपकी फॉरकास्ट की जाती है तो वहीं पर ही कुछ स्टेटमेंट्स आपको दी गई हैं, इससे रिलेटेड बताना है कौन कौन सी यहाँ पर करेक्ट हैं। 2017 का आपका एक क्वेश्चन है, दो स्टेटमेंट्स दी गई हैं, चार कोड्स आपको प्रोवाइड किए गए हैं। पहली स्टेटमेंट में कह रहे हैं जो आपका फिनोमेना है it is characterized by the difference in the sea surface temperature between the tropical western Indian Ocean and tropical eastern Pacific Ocean. तो पहली स्टेटमेंट आपकी ये रही। सेकंड में कह रहे हैं जो फिनोमिना है ये इन्फ्लुएंस कर सकता है एल नीनो का इंपैक्ट ऑन द मानसून। तो दो स्टेटमेंट्स आपको दी गई हैं, बताइए इन दोनों में से कौन कौन सी करेक्ट है। करेक्ट ऑप्शन मार्क कीजिए, फिर डिस्कस करते हैं इस क्वेश्चन को। तो बेसिकली काफी सिंपल सा क्वेश्चन था। सेकंड स्टेटमेंट यहां पर आपकी करेक्ट थी कि अगर आपको इसकी लोकेशन के बारे में पता रहे तो काफी इजीली आप बता सकते हैं कि पहली स्टेटमेंट आपकी यहां पर इनकरेक्ट है कि दो जो यहां पर पोल्स रहते हैं, इस डाइपोल के जो दो पोल्स रहते हैं, एक आपका ईस्टर्न पोल रहता है ईस्टर्न इंडियन ओशन जो कि आपको सदर्न ऑफ इंडोनेशिया में रहता है, और वेस्टर्न पोल इसका अरेबियन सी में देखा जाता है। ठीक है जी, ये आपके दो पोल्स हैं, एक पोल ये रहा और एक पोल आपका यहाँ पर ये रहा। ठीक है जी, तो जनरली जब आपका वार्मर देन एवरेज जो सी सरफेस टेम्परेचर रहेगा तो उसकी वजह से इस रीजन में आपकी ज़्यादा रेन रहेगी, कूलर देन एवरेज जिस साइड रहेगा वहां आपकी कम रेन विटनेस की जाएगी, और इसे हम पॉजिटिव तरीके से करेक्टराइज करते हैं। अगर यहाँ पर कंडीशंस रिवर्स कर दी जाएं तो आपका नेगेटिव ओशन डाइपोल कहलाता है। तो यही सब चीज़ें आपको यहाँ पर बताई भी गई हैं, पूरी डिटेल में आपको एक्सप्लेनेशन दे दी गई है कि क्या क्या आपके नेगेटिव फेज में रहेगा, क्या क्या पॉजिटिव फेज में रहेगा, कौन सा एरिया वहां पर आपकी रेनफॉल विटनेस करेगा। तो 2017 क्वेश्चन था, इंपॉर्टेंट था, आपको बेसिक इन्फॉर्मेशन के बारे में पता होना, बेसिक कंसेप्ट के बारे में पता होना, ताकि जब इस तरीके से क्वेश्चन आए तो आप वहां पर करेक्टली मार्क कर सकें। उसके अलावा देखें सेकंड क्वेश्चन मैस्करीन हाई से रिलेटेड अब यहाँ पर आपको कुछ स्टेटमेंट दी गई हैं, बताना है इनमें से कौन कौन स्टेटमेंट्स आपकी करेक्ट हैं। चार कोड्स दिए गए हैं। तो बेसिकली पहली स्टेटमेंट क्या कह रहे हैं, जो आपका it is a high pressure area in the near the south eastern coast of Africa. Second कह रहे हैं the onset the onset of Indian monsoon, वो आपका अफेक्ट होता है by the formation of Mascarene high. और थर्ड में कह रहे हैं कि ये रिस्पॉन्सिबल है for crossing of winds across the equatorial, किस वजह से कि जो प्रेशर बेल्ट्स की शिफ्ट वहां पर होती है। तो तीन स्टेटमेंट्स आपको दी गई हैं मैस्करीन हाई से रिलेटेड, थोड़ा सोचिए, करेक्ट ऑप्शन यहां पर मार्क कीजिए, फिर डिस्कस करते हैं इस क्वेश्चन को। तो बेसिकली यहां पर आपकी तीनों की तीनों स्टेटमेंट्स बिल्कुल करेक्ट हैं। डिस्कस कर लेते हैं क्या है आपका मैस्करीन हाई। एक हाई प्रेशर रीजन है जो कि आपके मैस्करीन आइलैंड, जो कि हमारे सदर्न इंडियन ओशन में एक आपके बेसिकली आइलैंड्स हैं, वहां पर लोकेटेड है।
And it is the source of south west monsoon in India. तो इस हाई प्रेशर की वजह से इसे यहाँ पर मैस्क्रीन हाई कहा जाता है और हाई प्रेशर आपका रिस्पॉन्सिबल रहता है for crossing of winds across the equator through the Arabian, through the South Arabian Sea. ठीक है जी, तो ये बेसिकली क्या करता है, जो आपकी सर्कुलेशंस रहती हैं सदर्न और नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में, तो उन्हें जो एयर सर्कुलेशंस के बीच में एक लिंक क्रिएट करता है और वेरिएशन जो आपकी इंटेंसिटी भी रहती है ऑफ हाई प्रेशर, उसकी वजह से आपके मानसून सर्जेस आते हैं अक्रॉस द इक्वेटोरियल फ्लो और यही सब चीजें आपको यहाँ पर बताई गई हैं। तो अगर किसी भी तरीके की अगर डिले होता है in the formation of Mascarene high, तो वहां पर आपकी पॉसिबिलिटी रहती है कि आपके इंडियन मानसून के ऑनसेट में भी वहां पर डिले देखा जाएगा। ठीक है जी, ये रहा आपका रीजन जो कि मैस्क्रीन हाई के नाम से जाना जाता है। ठीक है जी, अगले क्वेश्चन में बात हो रही है आपके मानसून ट्रफ के बारे में। कुछ स्टेटमेंट्स आपको दी गई हैं, बताना है इनमें से कौन-कौन सी करेक्ट हैं। चार कोड्स आपको यहाँ पर प्रोवाइड किए गए हैं। पहली स्टेटमेंट में क्या कह रहे हैं, जो आपका मानसून ट्रफ रहेगा एक लो प्रेशर एरिया रहेगा with very high rainfall in the region. Second में कह रहे हैं जो आपका ड्यूरिंग द मानसूनल ब्रेक जो आपका ट्रफ रहता है वो साउथ डायरेक्शन में मूव करता है। और थर्ड में कह रहे हैं ये आपका आईटीसीजी का ही पार्ट है इन द ट्रॉपिकल रीजन। तो तीन स्टेटमेंट्स आपको यहाँ पर दी गई हैं, थोड़ा सोचिए, करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर मार्क कीजिए, फिर डिस्कस करते हैं इस क्वेश्चन को। तो बेसिकली यहाँ पर आपकी फर्स्ट और थर्ड स्टेटमेंट यहाँ पर करेक्ट है कि जो मानसून ब्रेक के दौरान जो आपका ट्रफ है वो साउथ डायरेक्शन में नहीं बल्कि नॉर्थ डायरेक्शन में वहां पर मूव करता है। ठीक है जी, तो वही चीज आपको यहाँ पर बताई भी गई है। पहली बात आईटीसीजी का ही पार्ट माना जाता है, कन्वर्जन जोन है between the wind patterns of the southern and the northern hemisphere. और उसके अलावा अगर हम मैप में देखने की समझें कि ये रही आपकी monsoon trough during the active monsoon period, और जब भी आपका ब्रेक मानसून पीरियड का टाइम आएगा तो उस दौरान आपका ये ट्रफ नॉर्दर्न डायरेक्शन में मूव कर जाएगा। तो वही चीज़ आपसे क्वेश्चन में पूछी भी गई थी, तो आई होप आपने करेक्टली मार्क किया हो। तो बेसिकली फोर्थ क्वेश्चन देखते हैं, जहां पर मेडन जूलियन ऑसिलेशन के बारे में आपसे दो स्टेटमेंट्स दी गई हैं, आपको बताना है इनमें से कौन-कौन स्टेटमेंट्स करेक्ट हैं। पहली स्टेटमेंट में क्या कह रहे हैं कि आपका stationary fluctuation of the temperature between the Bay of Bengal and Arabian Sea, और सेकंड में कह रहे हैं it brings high rainfall over the Indian subcontinent, जो कि जब ओवरलैप कर जाती है मानसून सीजन के साथ तो उस दौरान। तो दो स्टेटमेंट्स हैं, थोड़ा सोचिए इस ऑसिलेशन के बारे में, करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर मार्क कीजिए, फिर डिस्कस करते हैं इस क्वेश्चन को भी। तो बेसिकली जो आपकी मेडन जूलियन ऑसिलेशन है, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या हैं। पहली बात, अक्रॉस द ग्लोब आपकी जो ट्रॉपिकल जो हम कह सकते हैं इक्वेटर है, वहां पर अक्रॉस द ग्लोब आपकी ऑसिलेशन मूव करती है। ये बे ऑफ बंगाल और अरेबियन सी तक ही सीमित नहीं है। ठीक है जी, तो पहली स्टेटमेंट आपकी यहाँ पर इनकरेक्ट होगी। सेकंड बिल्कुल करेक्ट है कि बेसिकली इस ऑसिलेशन की वजह से जैसे जैसे क्लाउड्स आपके मूव कर जाएंगे, ईस्टर्न डायरेक्शन में मूव करते हैं, तो उस दौरान उन उन क्लाउड से आपकी रेनफॉल भी विटनेस की जाती है उन रीजन्स में जहां से ये मूव कर रही होती है। ठीक है जी, तो सेकंड स्टेटमेंट करेक्ट हुई, बी ऑप्शन यहाँ पर आपकी करेक्ट ऑप्शन है। समझने की कोशिश करते हैं। पहली बार डेफिनेशन क्या है कि एक तरीके का ट्रैवलिंग पैटर्न है जो कि ईस्टवर्ड डायरेक्शन में प्रोपोगेट करता है through the atmosphere above the warm parts of the Indian and Pacific Ocean. समझने की कोशिश करते हैं।
तो एक तरीके से इस जगह से आपको काफ़ी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी कि क्लाउड्स की फॉर्मेशन हो रही है और वो ईस्टवर्ड डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं अलॉन्ग द इक्वेटर। तो वहाँ पर जिस जिस डायरेक्शन जहाँ जहाँ रीजन से ये पास करेंगे वहाँ वहाँ आपकी रेनफॉल भी विटनेस करने को देखी जाएगी। और इसका जो अगला और पिछला रीजन रहेगा जहाँ से पास हो चुकी है या जहाँ पर आने वाली है, तो वहाँ पर थोड़ा ड्राई रीजन देखा जाता है। ठीक है जी, तो वही चीज़ आपको यहाँ पर समझाई भी गई है और यही आपका सिंपल सा ऑसिलेशन है। और जब भी आपके इंडियन मानसून के साथ अगर वहाँ पर ओवरलैप कर जाए तो वहाँ उस दौरान काफ़ी हैवी रेनफॉल विटनेस करने को देखी जाती है इंडियन सबकॉन्टिनेंट में। तो यही चीज़ आपसे पूछी भी गई थी। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, फिफ्थ क्वेश्चन कह रहे हैं जो ज्योग्राफी है इंडियन सबकॉन्टिनेंट की वो इंपैक्ट करती है पैटर्न्स ऑफ द मानसून। तो उसी से रिलेटेड अब आपको कुछ स्टेटमेंट्स दी गई हैं, बताना है कि इन तीन स्टेटमेंट्स में से कौन कौन स्टेटमेंट्स यहाँ पर आपके करेक्ट हैं। चार कोड्स आपको प्रोवाइड कर दिए जा चुके हैं। पहले में कह रहे हैं हिमालयंस आपके बेसिकली ट्रैप करते हैं monsoonal winds over the Indian subcontinent, जिसकी वजह से आपकी रेनफॉल आती है। सेकंड में कह रहे हैं जो हीटिंग होती है तिब्बतन प्लेट्यू की ड्यूरिंग द समर, वो क्रिएट करती है एक लो प्रेशर जो कि अट्रैक्ट करती है मॉइस्चर लेडन विंड्स को from the Bay of Bengal. और थर्ड में कह रहे हैं जो रीजन रहता है आपका वेस्टर्न घाट्स और ईस्टर्न घाट्स के बीच का, वो रिसीव करती है maximum rainfall during the south west monsoon. तो ये अब आपको तीन स्टेटमेंट्स यहाँ पर दी गई हैं, थोड़ा सोचिए, करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर मार्क कीजिए, फिर डिस्कस करते हैं इस क्वेश्चन को भी। तो बेसिकली यहाँ पर आपकी फर्स्ट और सेकंड स्टेटमेंट ही करेक्ट है। काफी सिंपल सी स्टेटमेंट थी जो यहाँ पर रखी गई थी। थर्ड स्टेटमेंट आप इजीली बता सकते हैं, जो आपका ईस्टर्न और जो वेस्टर्न घाट्स जो रहते हैं, ठीक है जी, जो उनके बीच का रीजन रहता है वो आपका रेन शेडो रीजन रहता है। आपने पढ़ा होगा ओरोग्राफिक रेन के बारे में जो हम पढ़ते हैं कि एक साइड आपका अगर बैरियर रहे, एक साइड से जब आपके क्लाउड्स की फॉर्मेशन जो आप राइज कर जाते हैं फिर ऊपर क्लाउड्स की फॉर्मेशन होती है और इस रीजन में आपकी रेनफॉल विटनेस की जाती है। और हालांकि जो ये रीजन रहता है ये आपका रेन शेडो रीजन रहता है, तो वो रीजन आपका ईस्टर्न और वेस्टर्न घाट्स के बीच का है। उसके अलावा पहली दो स्टेटमेंट्स बिल्कुल करेक्टली बताई गई हैं और वही चीज़ आपको यहाँ पर समझाई भी गई है कि मानसून मंथ्स के दौरान हिमालय आपके जो माउंटेन रेंजेस हैं इफेक्टिव फिजिकल बैरियर का वहाँ पर काम करते हैं for rain bearing south west monsoon winds. उसके अलावा ये जो आपके हिमालय हैं वो डिवाइड भी करते हैं आपकी Bay of Bengal branch of monsoon winds को दो ब्रांचेस में, एक आपकी जो फ्लो करती है along the plain regions towards the north west India और दूसरी आपकी साउथ ईस्ट एशिया की तरफ वहां पर फ्लो करती है। ठीक है जी, फिर वहीं तिब्बतन प्लेटू के बारे में बताया गया है हाई एल्टीट्यूड रीजन जो कि एक्ट करता है as a formidable barrier as well as a heat source. अब हीट सोर्स के तरीके से वहां पर एक्ट करेगा तो आपका बेसिकली एक लो प्रेशर रीजन वहां पर क्रिएट हो जाएगा। तो उसी के साथ अगर इसकी कपलिंग हो जाए मैस्क्रीन हाई के साथ आपके इस लो प्रेशर रीजन के साथ, तो जो आपकी मानसून विंड्स हैं वो इस तरीके से इस डायरेक्शन में फ्लो करती हैं। तो बेसिक सी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं कि किस तरीके से जो आपका इंडियन सबकॉन्टिनेंट की ज्योग्राफी है, फिजियोग्राफी है, वो इम्पैक्ट करती है यहाँ के क्लाइमेट को भी। तो यही चीज़ आपसे पूछी भी गई थी। तो I hope यहाँ पर आपने अच्छे से अटेम्प्ट किए हों पांच क्वेश्चंस। जो भी आपका स्कोर रहा है कमेंट बॉक्स में जरूर मेंशन कीजिए। और इसी तरीके से रेगुलरली थीम बाय थीम जो हम पांच क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं डेली अटेम्प्ट करने हैं, ताकि आपको एक फीडबैक मिलता रहे कि जो आप प्रिपेयर कर रहे हैं, जो आप पढ़ रहे हैं, कि कितना आप उसे रिटेन कर पा रहे हैं और किस तरीके से जो वहां से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं आप उसे आंसर कर पा रहे हैं। ठीक है जी, कल की बात करें, हिस्ट्री का सेशन रहेगा नॉर्दर्न इंडिया में।
एक हज़ार से लेकर बारह सौ सी तक जो जो डेवलपमेंट्स हुई हैं उससे रिलेटेड हम पांच क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, तो थोड़ा प्रिपेयर करके आइएगा, ठीक है जी। So that will be all, all the very best and have a good night.